शिखर पुरुष
लालकृष्ण आडवाणी से मुलाकात कर रहे हैं प्रधानमंत्री मोदी। उनकी पुत्री प्रतिभा आडवाणी भी वहां पर उपस्थित हैं और ये मुलाकात की तस्वीरें उनके घर के अंदर से सामने आ रही हैं। आडवाणी से मिलने पहुंचे प्रधानमंत्री मोदी और किस तरह देखिए उन्होंने उनको हाथ जोड़कर नमस्कार किया, उनको फूल भेंट किए और किस तरह हाथ पकड़कर उनसे बातचीत की और उनसे इस वक्त मुलाकात कर रहे हैं प्रधानमंत्री मोदी। भारत रत्न दिया गया है लालकृष्ण आडवाणी को हाल ही में और अपने तीसरे कार्यकाल की शपथ ग्रहण से पहले पहुंचे हैं लालकृष्ण आडवाणी के घर और उनसे मुलाकात कर रहे हैं।
ने जो बुजुर्ग हैं, जो अपने मार्गदर्शक हैं, उनका किस तरह से सम्मान करती है, ये भी दर्शाती है। ये तस्वीरें अपने आप में बहुत कुछ कहती हैं। तो बेहद महत्वपूर्ण खबर ये।
तो एक तरफ NDA के नेताओं ने अपना समर्थन पत्र राष्ट्रपति को सौंप दिया है, सरकार बनाने का दावा NDA ने पेश कर दिया है और उस बीच प्रधानमंत्री मोदी मुलाकात के लिए पहुंचे हैं लालकृष्ण आडवाणी के पास। किसी समय उनके राजनीतिक गुरु रहे, जिनके साथ रहकर उन्होंने राजनीतिक परिपक्वता को हासिल किया और अब राजनीति के सर्वोच्च शिखर तक पहुंचे। समय समय पर लालकृष्ण आडवाणी को नमस्कार कहने जरूर आते हैं प्रधानमंत्री मोदी, उनसे मुलाकात करने के लिए जरूर आते हैं और तीसरे कार्यकाल की भी शपथ ग्रहण करने से पहले वो पहुंचे हैं लालकृष्ण आडवाणी के घर उनसे मुलाकात करने के लिए। और दूसरी तरफ खबर यह भी है कि मुरली मनोहर जोशी के घर भी वो जा सकते हैं, क्योंकि वहां भी सुरक्षा बढ़ाई गई है, यहां भी सुरक्षा बढ़ाई गई है। हलचल तेज है, इसीलिए लोग नाम ले रहे हैं कि मुमकिन है मुरली मनोहर जोशी के घर भी जाएं। लेकिन इस बीच बड़ा अपडेट यह है कि NDA के नेताओं ने अपना समर्थन पत्र राष्ट्रपति को सौंप दिया है। प्रधानमंत्री मोदी NDA के नेता चुने गए, उसके बाद वो सीधा पहुंचे लालकृष्ण आडवाणी के पास और दूसरी तरफ NDA के तमाम जो मुख्य दलों के मुख्य चेहरे थे वो पहुंचे राष्ट्रपति के पास, जहां पर उन्होंने समर्थन पत्र सौंपा। और इसी के साथ अब यह तय हो गया है कि एक बार फिर से देश में NDA की सरकार, उसकी औपचारिकताएं पूरी हो गई हैं, तो अब ये आधिकारिक रूप से कहा जा सकता है कि सिर्फ शपथ ग्रहण का इंतजार। कार्यवाहक पीएम के तौर पर काम कर रहे Narendra Modi तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ लेंगे। 9 जून की वो तारीख जो चर्चा में है, क्योंकि नीतीश कुमार ने भी 9 जून का ही जिक्र किया, तो उसी से सब लोग इस बात को आगे बढ़ा रहे हैं कि 9 जून को ही पीएम पद की शपथ लेंगे प्रधानमंत्री मोदी। और उससे पहले लालकृष्ण आडवाणी से मिलने पहुंचे, उनकी बेटी प्रतिभा आडवाणी वहां पर मौजूद हैं और ये मुलाकात इस वक्त वहां पर चल रही है। ये तस्वीरें अपने आप में बहुत कुछ संदेश देती हैं, बहुत कुछ साफ करती हैं। और इससे पहले एक और दिलचस्प तस्वीर सामने आई थी जब NDA का नेता चुना गया था Narendra Modi को, उनको माला पहनाई गई थी, तो सभी लोग आकर उनको बधाई दे रहे थे, उनसे हाथ मिला रहे थे। तो ऐसे में यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी उनको पुष्प भेंट करके बधाई दी, तो प्रधानमंत्री मोदी ने उनका कंधा थपथपाया।
यूपी में सभी जानते हैं आंकड़ों के लिहाज से एक बड़ा उलटफेर हो गया है। यहां पर आईएनडीआईए गठबंधन और समाजवादी पार्टी ने एक बड़ा झटका भाजपा को दिया है और कई तरह की चर्चाएं यूपी को लेकर हैं कि आखिर यूपी में हुआ क्या। और उस बीच ये तस्वीर संसद के सेंट्रल हॉल से निकली, जहां पर यह संदेश दिया गया कि सभी लोग एक साथ हैं। थोड़े मुश्किल हालात जरूर हुए हैं, लेकिन सरकार उसी तेवर से चलने वाली है और उसी मंशा से चलने वाली है। ये स्पष्ट संकेत कि सब लोग साथ साथ हैं। विनीत हमारे सहयोगी लगातार हमारे साथ जुड़े हुए हैं। विनीत, लालकृष्ण आडवाणी से समय समय पर मिलने आते रहे हैं narendra modi, लेकिन वो ओकेजन भी खास होते हैं और आज इससे बड़ा मौका क्या, अपने सरकार के कार्यकाल में तीसरे टर्म में शपथ लेने से पहले वो लालकृष्ण आडवाणी के से मिलने पहुंचे हैं। ये अपने आप में एक इतिहास भी है कि लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री मोदी देश के पीएम पद की शपथ लेंगे।
आज ये निश्चित तौर पे मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये अपने आप में एक बड़ा इतिहास है। जो पहले प्रधानमंत्री जो पंडित जवाहरलाल नेहरू के बाद प्रधानमंत्री narendra modi ही ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने तीसरे बार लगातार तीसरी बार अपने पूर्ण कार्यकाल में शपथ लिया है। तो प्रधानमंत्री narendra modi तीसरी बार शपथ लेंगे, ये अपने आप में एक बड़ा इतिहास है, क्योंकि जिस तरह से एंटी इनकम्बेंसी की बात जो है वो आती है, दस साल तक सत्ता में रहने के बाद जिस तरह से एंटी इनकम्बेंसी की बात आती है, उसको प्रधानमंत्री नरेंद्र।
तो तस्वीरें आपके सामने हैं और ढोल नगाड़ों की आवाज हर तरफ सुनाई दे रही है, क्योंकि बीजेपी और NDA खेमे में इस वक्त जश्न का माहौल है। तीसरी बार उनकी सरकार बनने जा रही है और उसके लिए जो सभी औपचारिकताएं होती हैं वो लगभग लगभग पूरी कर ली गई हैं। यानी अब आधिकारिक रूप से कहा जा सकता है कि मोदी सरकार 3.0 अपना कामकाज जल्द शुरू करेगी और बतौर प्रधानमंत्री narendra modi जो हैं वो बहुत जल्दी शपथ लेने वाले हैं। और उससे पहले वो पहुंचे हैं लालकृष्ण आडवाणी के घर, उनसे मुलाकात करने, उनका आशीर्वाद लेने। तो ये तस्वीर सीधा आप देख रहे हैं। और उससे पहले सेंट्रल हॉल में प्रधानमंत्री मोदी ने सबको संबोधित भी किया और विपक्ष को निशाने पर भी लिया और उन्होंने कहा कि 10 साल में कांग्रेस 100 का आंकड़ा भी नहीं छू पाई। NDA संसदीय दल के नेता के लिए मोदी के नाम का प्रस्ताव किया गया और फिर वो सर्वसम्मति से नेता चुने गए।